हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे फ्रूट कस्टर्ड। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए होगा। देखिए यहाँ पर मैंने लिए हैं हरे अंगूर, काले अंगूर, सेब जिसे मैंने काट लिया है, आम इसे भी मैंने काट लिया है, अनार, Custard powder जो मैंने यूज़ किया है वेलीना फ्लेवर का, चीनी। Custard powder के लिए है मैंने तीन चम्मच। अब मैं इसमें डाल दूँगी दूध। दूध मैं ले रही हूँ ठंडा। हमें इसमें ठंडा दूध ही यूज़ करना है। अगर हम गर्म दूध से इसे मिक्स करेंगे तो इसमें लम्स पड़ जाएँगे और ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। यहाँ पर हम दूध अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग ऐड करेंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। तो चलिए इसे रख देते हैं साइड में, चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। यहाँ पर मैंने एक पैन में ले लिया है दूध। अब मैं इसे अच्छे से बॉईल कर लूँगी। जैसे ही इसमें बॉईल आ जाएगा तो मैं इसमें चीनी डाल दूँगी। चीनी के मैं ले रही हूँ छः से सात चम्मच। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब मैं इसमें एक बॉईल आने के बाद गैस का फ्लेम लो कर दूँगी और इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए पकने दूँगी। अब हम इसमें ऐड करेंगे कस्टर्ड। इसको हमें थोड़ा सा चला लेना है क्योंकि कस्टर्ड नीचे बैठ जाता है दूध में।
अब हम इसे दूध में डालेंगे और दूध को साथ साथ चलाते रहेंगे, जिससे ये दूध में अच्छे से मिल जाएगा। अगर हम दूध को नहीं चलाएँगे तो ये पैन के नीचे जाके बैठ जाएगा, जिससे कस्टर्ड का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो हमें इसे लगातार चलाते रहना है। अब मैं इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर छः से सात मिनट के लिए अच्छे से पका लूँगी। देखिए हमारा कस्टर्ड पक चुका है अच्छे से। अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ करूँगी, इसे ढक कर रख दूँगी ठंडा होने के लिए। उसके बाद मैं इसे फ्रिज में रख दूँगी एक से दो घंटे के लिए। देखिए मैंने इसे फ्रिज से निकाल लिया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी फ्रूट्स। फ्रूट आप इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी आपको पसंद हो वो डाल सकते हो। अंगूर इनको मैंने दो पीसेस में कट कर लिया है। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब मैं इसे ऊपर से गार्निश कर लेती हूँ। देखिए हमारा फ्रूट कस्टर्ड बनके तैयार है। आपको मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। Thanks for watching.